तो माय डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे B.A 3rd Semester के prachin etihas यानी कि एंशिएंट हिस्ट्री के पूरे के पूरे सिलेबस के बारे में और मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। यानी कि आपकी जो परीक्षा आने वाले दिनों में B.A 3rd Semester की लगी है या फिर होगी prachin etihas की यानी कि एंशिएंट हिस्ट्री की, उसमें कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आएंगे, कौन कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ये सब आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है। तो वीडियो को कंप्लीट देखेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी, ठीक है। वरना भाई आपको जानकारी होनी चाहिए कि हमको क्या तैयार करना है, ठीक है, वो हम आपको बताने वाले सिलेबस में है क्या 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 लेसन है, कौन कौन से, ठीक है, वो हम आपको कवर करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और ख़ास बात इस वीडियो की ये है कि पूरा का पूरा सिलेबस इंग्लिश में है और आप अच्छे से समझ सकें, हम आपको अच्छे से समझा सकें, इसलिए उसको मैंने हिंदी में कन्वर्ट कर लिया है, जो कि पूरे यूट्यूब पर कोई नहीं बता रहा है, सब इंग्लिश में वो ऐसे ही बता देते हैं। और हमने तो पूरा का पूरा उसका अच्छे से तैयार कर लिया है और आपको हिंदी में बताएंगे तो कि आपको अच्छे समझ में आ जाए, क्योंकि पेपर तो आपको हिंदी में देना पड़ेगा और हिंदी में होगा भी, ठीक है। हालांकि आपके पास दो लैंग्वेज रहती, किसी में भी दे सकते हैं, लेकिन हिंदी ज़रूरी होती है कि इसमें लिखने में अच्छा होता है, ठीक है। तो प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, आपका वर्ष द्वितीय है यानी कि सेकेंड ईयर है, सेमेस्टर आपका तृतीय है, ठीक है, यानी कि थर्ड सेमेस्टर, सब्जेक्ट है एनिशिएंट, ठीक है, Indian history, archaeology and culture, और प्रश्न पत्र क्वेश्चन पेपर का नाम है political history of north India, ठीक है। और हर चैप्टर जितने भी सब्जेक्ट है, चाहे हिंदी हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे पॉलिटिकल साइंस हो या फिर आ, आपका सोशोलॉजी हो, ठीक है, हिस्ट्री हो, सब आठ चैप्टर, आठ यूनिट, आठ टॉपिक्स में डिवाइड होते हैं। आप उसी को यूनिट बोलें, टॉपिक्स बोले, चैप्टर बोले, सब एक ही है, ठीक है। तो इन्हीं आठ यूनिट और चैप्टरों से जुड़े क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आएंगे। ये पूरा पूरा सिलेबस आप देख पा रहे होंगे, यूनिट पहला यूनिट, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां और दो नीचे हैं, ठीक है, ठीक है। ये पूरा का पूरा इंग्लिश में है, ठीक है। तो आपको अच्छे समझा सके, आप समझ सके, इसलिए मैंने पूरा हिंदी में कन्वर्ट कर लिया है। तो चलिए आते हैं फर्स्ट यूनिट की ओर। फर्स्ट यूनिट पे आपको देखने को मिलेंगे जो टॉपिक्स आएंगे, अध्ययन के स्रोत। अध्ययन का स्रोत साहित्यिक स्रोत एवं अभिलेख है। किसी चीज़ के बारे में आपको जानकारी लेना है या फिर अध्ययन करना है तो उसके कुछ जरिया होते हैं, ठीक है। जैसे कि हम खुदाई करेंगे तो हमारे पास या तो फावड़ा होना चाहिए या फिर कोई ऐसा औजार होना चाहिए जिसे ज़मीन मतलब कि खुदाई करना है तो खुद जाए, ठीक है। इसी तरह अगर आपको अध्ययन करना है, कुछ जानना है तो बुक ले का सहारा लेना पड़ेगा या फिर इंटरनेट के पढ़िए, ठीक है। इसी तरह अध्ययन के स्रोत बताना है, साहित्यिक स्रोत। साहित्यिक का मत-, स्रोत का मतलब ये हो गया, आप ध्यान से सुनेंगे, अध्ययन के स्रोत किसी चीज़ के बारे में जानकारी लेने के जरिया, ठीक है। तो इसमें आ जाएंगे साहित्यिक स्रोत एवं अभिलेख। ये बहुत ही पॉपुलर टॉपिक्स है, ये आपकी परीक्षा में बहुत बार पूछे जा चुके हैं, साहित्यिक स्रोत एवं अभिलेख।
पहले साहित्यिक स्रोत के बारे में जानते हैं। साहित्यिक स्रोत में होता ये है, जो पुस्तकों में साहित्य हमें अतीत के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी देता है। अतीत का मतलब बीता हुआ समय के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी देता है, उसे हम साहित्यिक स्रोत कहते हैं, ठीक है। साहित्यिक स्रोत में, ठीक है, हमें बीते हुए समय के बारे में देखिए महाभारत में पता चलेगा, रामायण में पता चलेगा, ठीक है, और वेद में पता चलेगा, ठीक है, और ठीक है, उपनिषद में पता चलेगा। ये सब क्या है? ये साहित्यिक स्रोत है जिनके बारे में बीते हुए समय के बारे में हमको महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है, तो उनको कहेंगे हम साहित्यिक स्रोत, ठीक है। उसके बाद अभिलेख आ जाएगा। अभिलेख वो चीज़ होता है, अभिलेख पहले के समय में जो चीज़ बहुत ही कठोर चीज़ों पे लिखी होती, जो लेख लिखा होता है, ठीक है, बड़े-बड़े पत्थरों पे, बड़े-बड़े धातुओं पे, ठीक है, और कठोर कठोर जितने भी धातु होते हैं उनमें जो चीज़ लिखी होती है, ठीक है, पुराने समय में लिखी जाती थी इतिहास में, ठीक है, तो उसको, उस लेख को हम अभिलेख कहते हैं, ठीक है। तो अभिलेख जो है वो तांबे के जो पात्र होते थे बर्तनों में लिखे जाते थे, बड़े-बड़े जो पत्थर होते हैं उसमें लिखे जाते थे, ठीक है, गुफाओं में लिखे जाते थे, ठीक है, और बड़े-बड़े एक तरीके से बोल सकते हैं कि जो गेट आज के ज़माने में लोग बोलते हैं उसमें लिखे होते हैं। तो ये सब चीज़ क्या होती थी, अभिलेख, मतलब कि कठोर चीज़ों पे लिखे जाते थे, ठीक है। आ, आज के समय में जैसे कॉपी पेन चलता है, ठीक है, किसी चीज़ को हमें लिखना है या फिर किसी चीज़ को हमें शो करना है तो कंप्यूटर और कॉपी पेन से लिख लिया जाता है। पहले के सामने में कुछ ज़माने में कुछ अगर हमें मान लीजिए याददाश्त बनानी है कि हाँ आज ये हुआ, कल ये हुआ, या हमने यहाँ पर आक्रमण किया, या फिर ये राज्य इस दिशा में आता, तो उस चीज़ को बड़े-बड़े पत्थरों पे लिखा जा लिख दिया जाता था, ठीक है। बड़े बहुत बड़े-बड़े पत्थर होते थे और बहुत बड़े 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 धातु होते थे और धातु में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है। ताम्र के बर्तन होते थे, ठीक है, मिट्टी के कुछ बहुत सारे स्ट्रॉन्ग जो कठोर पदार्थ होते हैं उसमें लिख दिए जाते थे, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों में जो लेख लिखा जाता था उसे अभिलेख कहा जाता है, ठीक है। तो ये हो गया फर्स्ट यूनिट। सेकेंड यूनिट में आपको देखने को मिलेंगे हर्ष। हर्ष जो कि हमारे आ, मतलब कि prachin etihas में इनके बारे में बहुत ज़्यादा अच्छे से वर्णन किया गया है। हर्ष की मृत्यु के बाद हर्ष की मृत्यु हो जाती है आक्रमण में, उसके बाद उत्तर भारत की राजनीतिक स्थिति कैसी हो जाती है वो आपको बताना है, ठीक है। तो हर्ष जो राजा था, ठीक है, जब इसकी मृत्यु हो जाती है तो उत्तर भारत की जो पॉलिटिकल कंडीशन थी वो कैसी हो जाती है उसके बारे में लिखना है, ठीक है। उसके बाद कश्मीर राजवंश का राजा कौन था, कश्मीर राजवंश का शासन कब से कब तक कौन से राजा ने चलाया, ये आपको लिखना है। कन्नौज के यशोवर्मन के बारे में क्वेश्चन आएगा, सिंध राजवंश के बारे में क्वेश्चन आएगा, सिंध राजवंश का राजा कौन था, उसका शासन कब कब से कब तक रहा, उस, उसका राजा कौन था, उसको किसने पराजित किया, वो किस कहाँ कहाँ पर उसने विजय की, ये सब आपको इनमें सब में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सिंधु राजवंश से, कन्नौज के यशोवर्मन से, कश्मीर राजवंश से राजनीतिक स्थिति जो कि हर्ष की बतानी है आपको, ठीक है। तो ये हो गया आपका सेकेंड यूनिट। अब थर्ड यूनिट में आपको राजपूतों की उत्पत्ति के बारे में लिखना है, ठीक है। राजपूतों की उत्पत्ति गुर्जर प्रतिहार राजवंश आ जाएगा, त्रिपक्षीय संघर्ष आ जाएगा, सोलंकी वंश आ जाएगा, परमार वंश आ जाएगा। तो इन वंशों के बारे में आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो परमार वंश का राजा कौन था, इसमें कैसे क्या हुआ, कब से कब तक कौन से राजा ने शासन किया, सोलंकी में इसी तरह गुर्जर प्रतिहार राजवंश, ठीक है। राजपूतों के उत्पत्ति से जुड़ा क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, ठीक है, और पूछा जाएगा तय है ये, ठीक है। ये हो गए थर्ड नंबर यूनिट से टॉपिक्स। अब फोर्थ नंबर यूनिट में आपको पाल राजवंश के बारे में जुड़े क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। पाल राजवंश का राजा कौन था, कौन शासक था, कब से कब तक उसका शासनकाल चला और कब उसने किसको पराजित किया, या फिर पाल वंश के राजा को आ, किसने पराजित किया, फिर पाल वंश के राजा ने किसको पराजित किया, ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। मतलब कि पाल राजवंश के बारे में आपको डिटेल में पढ़ लेना है, ठीक है, शुरुआत से लेकर लास्ट तक। उसके बाद हिंदू शाही राजवंश था, इसके बारे में आपको परिचय पढ़ लेना है, यहाँ पे क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। ये हो गया आपका फोर्थ यूनिट। अब फिफ्थ नंबर यूनिट में आपको मुस्लिम आक्रमण के समय भारत की राजनीतिक स्थिति कैसी थी, यानी कि जब मुसलमानों ने आक्रमण किया भारत पर तब उस समय पॉलिटिकल कंडीशन या फिर राजनीतिक स्थिति कैसी थी भारत देश की, ये आपको लिखना है, ठीक है। और उसके बाद अगला यहाँ पर दो टॉपिक्स है कि उत्तर भारत में राजनीतिक प्रतिस्पर्धा और नया संघर्ष, ठीक है। उत्तर भारत में राजनीतिक प्रतिस्पर्धा कैसी थी और नया संघर्ष, यानी कि हम किसी चीज़ को मान लीजिए हमें प्राप्त करना है या फिर किसी चीज़ को अचीव करना है, फिर किसी से विरोध करना है, तो उसके लिए हमें संघर्ष करना पड़ेगा, ठीक है, स्ट्रगल करना पड़ेगा। तो उससे संबंधित क्वेश्चन है, हालांकि आता है लेकिन कम आता है, प्रतिस्पर्धा फिर क्वेश्चन पूछा गया था पिछले वर्षों में, तो ध्यान देने वाली बात है। उसके बाद आ जाएंगे हम सिक्स नंबर यूनिट में। सिक्स नंबर यूनिट में आपको चंदेल वंश से जुड़े क्वेश्चन को देखने को मिलेंगे। चंदेल राजवंश, तो चंदेल राजवंश का शासक राजा कौन था, उसने किसने दिन तक कितने वर्षों तक शासन किया, ठीक है, और उसने कहाँ कहाँ पर आक्रमण किया, किसको किसको पराजित किया, ये सब वहाँ राज, राज चंदेल राजवंश की जो प्रजा थी, जनता थी, ठीक है, उसको किस प्रकार ये लोग मैनेज करते थे, ठीक है, और उनके सेना के बारे में, ये सब आपको चंदेल राजवंश के बारे में सब पूरा आ जाएगा, ठीक है। उसमें जो प्रजा थी, जो उनके सैनिक थे, जो उन्होंने जहाँ जहाँ आक्रमण किया, ये सब चीज़ें आ जाएंगी चंदेल राजवंश के बारे में, जो कि प्रश्न आएगा हंड्रेड परसेंट श्योर है, क्योंकि लेसन है तो लेसन से जुड़े क्वेश्चन तो आएंगे भैया, आपका सब्जेक्ट यही है और सब्जेक्ट में जो टॉपिक्स है तो उनसे जुड़ा तो क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है। मान लीजिए आपके घर में खाना बनेगा तो आप लोग के घर में खाना बनेगा तो खाएंगे तो सभी लोग ना, ठीक है, तो उसी तरह ये भी है। तो भैया लेसन है, सब्जेक्ट है, तो आएगा क्वेश्चन, तो सिंपल सी बात है कि एग्जाम में आएगा ही आएगा। अगला प्रश्न मतलब कि अगला जो यूनिट है वो सेवन नंबर है, इसमें आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे चौहान वंश से जुड़े, चौहान राजवंश से जुड़े, गढ़वाल राजवंश के जुड़े, कलचुरी राजवंश से जुड़े, सेन राजवंश से जुड़े, जिसमें से महत्वपूर्ण जो है ज़्यादा बार जो पूछे जा चुके हैं चौहान वंश से जुड़े, गढ़वाल राजवंश से जुड़े, ज़्यादा बार प्रश्न पूछे जा चुके हैं। इन दोनों से कम आए हैं तो आप लोग इनको इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन पढ़ लेंगे, टॉपिक्स है सब्जेक्ट का तो हेल्प आपको मिल ही जाएगी, ठीक है। तो ये दोनों फोकस ज़्यादा करना है, ओके। उसके बाद आ जाएंगे हम यूनिट नंबर एट में, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण यूनिट है, ठीक है।
आठ नंबर यूनिट में आपको सिंध पर अरबों का आक्रमण, जो कि पिछले वर्षों में लगातार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि सिंध अरबों सिंध पर अरबों का आक्रमण के बारे में वर्णन कीजिए, किस प्रकार आक्रमण किया, कौन कौन उसमें कौन पराजित हुआ, किसकी विजय हुई, ये आप आपको लिखना है। उसके बाद अगला है जो मोहम्मद गजनबी का आक्रमण, ठीक है, ये बहुत बड़ा आक्रमण था और ये आज लोग अच्छे से जानते भी हैं, हिस्ट्री में है और ये बहुत ही पॉपुलर हुआ है मोहम्मद गजनबी का आक्रमण और ये मोहम्मद गौरी का आक्रमण, ये दोनों को दोनों बहुत ही टॉप लेवल के क्वेश्चन हैं, ठीक है। इनसे जुड़े तो क्वेश्चन हमेशा पूछे पूछे जाते हैं, इस बार भी आएंगे। मोहम्मद गौरी का आक्रमण बहुत ही तगड़ा रहा है और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। अगला है कि मुस्लिम कंपनी का कारण और प्रभाव बताइए। मुस्लिम कंपनी का उसको मतलब कि एक तरीके से बोल सकते हैं आप लोग विनाश होने का कारण और उसके प्रभाव क्या थे, ठीक है। तो कुल मिला के कंपनी पूरी की पूरी मुस्लिम कंपनी ख़त्म हो गई थी, तो उसके विनाश के कारण क्या थे और उसके इम्पैक्ट क्या पड़ा उससे, ये सब आपको लिखना पड़ सकता, आएगा ज़रूर, चाहे एक ही क्वेश्चन आए, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो ये पूरा का पूरा रहा सिलेबस आप लोगों के समस्त B.A. 3rd Semester prachin etihas का पूरा पूरा सिलेबस, पूरे पूरे यूनिट यहाँ पर मैंने आपको सिंपल भाषा में और कम शब्दों में और कम समय में आप लोगों को एक्सप्लेन कर दिया। फालतू का समय वेट मतलब कि आप लोगों के लिए नहीं लगाया कि आप टाइम वेस्ट करें। अब आपको एक से एक बार तो वीडियो देख ही लिया, आप कम से कम दो तीन बार वीडियो को इसको देख लीजिएगा। दो तीन बार वीडियो देखने के बाद आपको एक एक टॉपिक, एक एक जो यहाँ से सिलेबस का टॉपिक्स है वो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा और यही यूनिट से जुड़े, इन्हीं टॉपिक्स से जुड़े आपकी परीक्षा में प्रश्न आएंगे, इससे बाहर का कुछ नहीं आएगा, बस इन्हीं को आपको तैयार करना है, ठीक है। अभी के लिए आप इंटरनेट गूगल से सहारा ले सकते हैं, जब सीरीज क्वेश्चन बैंक आपकी यूनिवर्सिटी की आ जाएगी तो उसमें से भी आप तैयारी कर सकते हैं, नहीं तो आप हम, हम डेली आप लोगों के लिए क्लासेस लाएंगे। अभी तो हम आपको आ, सिलेबस और टॉपिक्स कवर करा रहे हैं, आने वाले दिनों में हम एक एक चैप्टर कोशिश करेंगे, फिर क्वेश्चन आंसर वीडियो आएगी, फिर महासंग्राम वीडियो आएगी, फिर महासंग्राम रिवीजन वीडियो आएगी, हर सब्जेक्ट की आएगी। तो इस प्रकार आप अपने एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। बाकी आपका अपना ही चैनल success2u है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको पर डे यहाँ पर हर, आ, सेमेस्टर की जो सिलेबस वाली क्लासेज हैं वो आपको मिलेंगी विथ हिंदी में, सिलेबस पूरा कन्वर्ट करके आपको मिलेगा चैप्टर वाइज, ठीक है। तो तैयारी करते रहिए और ऑल द बेस्ट आपके एग्जाम के लिए। अभी तो टाइम है लेकिन अभी से ऑल द बेस्ट, तैयारी करते रहिए। बाकी मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद।